मदद करने वाला, औलाद देने वाला, शिफा देने वाला, रिज़्क देने वाला, ज़िंदगी और मौत देने वाला, मुश्किल कुशा, हाजत रवा, सिर्फ एक अल्लाह। Hi viewers, Assalam o Alaikum. Welcome to my YouTube channel, welcome to Healthy Vibe. I hope you are all doing well. मेरे क्लिनिक में मदर्स का सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन कि हमारे बच्चे के लिए कंप्लीट हेल्दी डाइट कौन सी होनी चाहिए। माएँ अपने बच्चों की हेल्दी डाइट को लेकर बहुत परेशान होती हैं कि क्या खुराक दें, कैसे दें, बच्चे खाना नहीं खाते ठीक तरह या बाजारी चीज़ें शौक़ से खाते हैं, घर की balanced diet नहीं खाते और मखसूस चीज़ें ही शौक़ से खाते हैं। अक्सर माएँ कहती हैं हमारे बच्चे खाना तो खाते हैं पर उन पर लगता नहीं, वैसे ही कमज़ोर हैं, फ़लाँ के बच्चे उसकी एज के हैं, उससे बड़े लगते हैं, फ़लाँ उसका कज़न उससे छोटा है पर इससे सेहतमंद है। तो ये मसला हर माँ को रहता है जिन्हें नहीं पता बच्चे को हेल्दी और balanced diet कैसे देना है। सो आज की मेरी वीडियो स्पेशल उन मदर्स के लिए जिन्होंने मुझे रिक्वेस्ट की कि इस इशू पर वीडियो बनाएं। सो माय हेल्दी वाई पीपल्स, आज की वीडियो और हमारी नेक्स्ट वीडियो सब मदर्स के लिए बहुत अहम होने वाली हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम मुख्तलिफ हेल्दी रेसिपीज़ बताएंगे जो आपके बच्चों की नशोनुमा के लिए बहुत अहम किरदार अदा करेंगी। अभी आपको चंद ऐसे हेल्दी फूड बताएंगे जो बच्चों की न्यूट्रिएंट्स पूरे करने के साथ फिज़िकली मेंटली डेवलपमेंट होगी, बच्चे एक्टिव रहेंगे, उनकी प्रॉपर ग्रोथ होगी अगर आप डेली उनको ये फूड यूज़ करवाती हैं। तो चलें शुरू करते हैं। नंबर एक, मिल्क, दूध। दूध बढ़ते बच्चों यानी ग्रोइंग चिल्ड्रन के लिए एक तवानाई से भरपूर ड्रिंक है। इसमें मौजूद protein, कैल्शियम बच्चों की हड्डियों और दांतों को मजबूत करती है, बल्कि बच्चों की नशोनुमा में अहम किरदार अदा करती हैं। दूध का इस्तेमाल बच्चों के ज़हनी और जिस्मानी नशोनुमा के लिए बहुत ज़रूरी है। अक्सर बच्चे ऐसे दूध पीना पसंद नहीं करते तो उनको दूध में चीनी की जगह शहद, पीनट बटर, माइलो या कोई भी हेल्दी फ्लेवर डाल दें ताकि बच्चे शौक़ से दूध पीना शुरू कर दें। इसके अलावा दूध में फल ऐड करके शेक भी बना के दे सकती हैं। स्ट्रॉबेरी, बनाना, एप्पल बेस्ट हैं बच्चों की फिज़िकल ग्रोथ के लिए और इसके लिए फ्रेश मिल्क डब्बों के दूध से बहुत बेहतर है। नंबर टू, हनी, शहद। शहद के जायके और फ़वाइद से हर कोई वाकिफ़ है। शहद बच्चों के लिए एक अहम ग़िज़ा है। इसमें vitamin और मिनरल्स जो तवानाई से भरपूर होते हैं। स्पेशली सर्दियों में बच्चों को नज़ला ज़ुकाम, चेस्ट इन्फेक्शन, खांसी बुखार, बॉडी पेन के लिए बच्चों और बड़ों के लिए बहुत मौजू हैं। बच्चों को चीनी की जगह शहद का इस्तेमाल करवाएं, दूध, दही, स्वीट डिशेस में। नंबर तीन, protein वाली ग़िज़ाएँ।
हेल्दी और बैलेंस diet plan protein के बगैर अधूरा होता है, क्योंकि protein एक अहम ग़िज़ाई जुज़ है जो जिस्म में अहम अफ़आल सरअंजाम देने का ज़िम्मेदार है। इनमें टिश्यू सेल, सेल्स की बुनियाद के साथ मुख्तलिफ हार्मोन्स और एंटीबॉडीज़ की बुनियाद भी सर फहरिस्त हैं। protein हमारे जिस्म के सबसे अहम मैक्रोन्यूट्रिशन होते हैं जो बच्चों के जिस्म में बहुत मुअस्सर अच्छे से काम करते हैं। protein में अंडे, गोश्त, फल, दालें भी जैसे सुर्ख लोबिया, पनीर, मूंगफली, खुश्क फ्रूट, बादाम, मटर, गोभी, बंद गोभी, नारियल, ये सब ग़िज़ाएँ बच्चों की ज़हनी जिस्मानी नशोनुमा के लिए बहुत ज़रूरी हैं। अंडा रोज़ाना नाश्ते में इस्तेमाल करवाएं। बच्चे जैसे भी जिस भी फॉर्म में खाना पसंद करें, उबला हुआ, फ्राई, ऑमलेट। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बहुत ज़बरदस्त kids diet plan या रेसिपीज़ बताएंगे जो तमाम मदर्स के लिए बहुत बेनिफिशियल होंगी। नंबर चार, फ्रूट्स, फल। फल बच्चों की नशोनुमा में अहम किरदार अदा करते हैं। ख़ास तौर पर केला बच्चों का एक पसंदीदा फल है। इसमें पोटेशियम, कैल्शियम, iron वगैरह। ये ऐसा फ्रूट है जिसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन मौजूद है। ये बच्चों के weight gain के लिए बहुत ज़रूरी है। केले और सेब बच्चों को ऐसे ही खिलाएं, अगर ऐसा पसंद नहीं करते तो उन्हें मिल्क शेक बनाकर रोज़ाना ज़रूर इस्तेमाल करवाएं। उनके लंच में भी दे सकते हैं। नंबर पाँच, कार्बोहाइड्रेट वाली ग़िज़ाएँ। सूखा का मर्ज़ ज़्यादातर उन बच्चों में पाया जाता है जिनमें अमूमन रोज़मर्रा की खुराक में ज़रूरी अज्जा में कमी यानी कार्बोहाइड्रेट या निशास्तादार अज्जा की कमी, जैसे कि अनाज, जौ, मकई, रोटी, पास्ता, बेकरी की चीज़ें। अनाज का इस्तेमाल बच्चों को कब्ज़ से बचाता है। इसके अलावा बच्चों की जिस्मानी नशोनुमा के लिए बहुत ज़रूरी है। नंबर छः, देसी घी मक्खन। देसी घी मक्खन आजकल बहुत कम इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि आजकल की माएँ खुद भी देसी घी मक्खन नहीं खाती और बच्चों को भी नहीं खिलाती। बच्चों को देसी घी या मक्खन रोज़ाना एक या दो चम्मच ज़रूर इस्तेमाल करवाएं। इसमें आप पराठा बनाएं, टोस्ट बनाएं, अंडा फ्राई करें, देसी घी की चूरी बना के दें। ये बच्चों को स्टेमिना प्रोवाइड करते हैं, उनमें सैचुरेटेड फैटी एसिड एनर्जी बहाल करते हैं, ब्रेन डेवलपिंग के लिए भी अहम किरदार अदा करते हैं। ड्राई फ्रूट, खुश्क मेवाजात का इस्तेमाल अलबत्ता फलों, गोश्त, अंडों के बराबर मिकदार में protein नहीं दे सकते, मगर उनसे मिलने वाला protein ज़्यादा मुफीद होते हैं। बादाम, किशमिश, अखरोट, चलगोज़े, इंजीर फाइबर, मादनियात और vitamin से मालामाल हैं। बादाम को खुश्क मेवाजात का बादशाह कहा जाता है। बच्चों की ज़हनी नशोनुमा के लिए एनर्जी बूस्ट करने के लिए बादाम बहुत ज़रूरी हैं। रात को सात या नौ बादाम भिगो कर सुबह खिलाने से आई साइट तेज़ होती हैं। अगर बच्चे इसे नहीं खाते तो बच्चों को शेक बनाकर दें।
ये वो ग़िज़ाएँ हैं जिनको इस्तेमाल करवा के मदर्स अपने बच्चों की फिज़िकली, मेंटली डेवलपमेंट से परेशान नहीं होंगी। सो गाइस, इसी तरह अगर आपको हेल्थ से रिलेटेड, आपको स्किन से रिलेटेड या आपको किसी भी बॉडी पार्ट से रिलेटेड कोई इश्यूज़ हैं तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं, हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर हमारा क्लिनिक विज़िट कर सकते हैं। हम आपको प्रॉपर होम्योपैथिक treatment प्रोवाइड करेंगे, आपको प्रॉपर मेडिकेशन प्रोवाइड करेंगे, हम आपके इश्यूज़ को सॉल्व करेंगे, हम हर मुमकिन हद तक आपकी मदद करेंगे। So maintain the healthy life with healthy vibes. Good bye, अल्लाह हाफिज़।